स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस के चैप्टर टेन सॉइल के एक नए टॉपिक कंजर्वेशन ऑफ सॉइल यानी मिट्टी का संरक्षण, इस टॉपिक को पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों प्यारे बच्चों, मिट्टी का संरक्षण क्या होता है, क्यों ज़रूरत पड़ी मिट्टी के संरक्षण की? आपको मैंने पिछले टॉपिक में सॉइल इरोजन के बारे में बताया था। मैंने बताया था कि जो मिट्टी की उपजाऊ मिट्टी होती है, ऊपर वाली लेयर होती है, ठीक है, वो बहुत ही उपजाऊ होता है। उसी के कारण क्या होती है, मिट्टी में फर्टिलिटी आती है और उपजाऊपन का गुण आता है और वो पौधों को ग्रो कर पाती है। ठीक है, अगर मान लीजिए कि सॉइल इरोजन होता रहेगा तो क्या होगा, आपका मतलब वहाँ की सारी उपजाऊ मिट्टी तो उड़ जाएगी और वो जंगा वो जो जहाँ है खेत है वो क्या हो जाएगा, अनुपजाऊ हो जाएगा। तो अनुपजाऊ हो जाएगा तो वहाँ कुछ उगेगा, कुछ भी नहीं उगेगा। तो इस ये सॉइल इरोजन जो नेचुरल प्रोसेस होता है वो तो रोक ही नहीं सकता कोई, लेकिन जो इतनी स्पीड से हो रहा है ना उसको रोका जा सकता है। तो वो हम कैसे रोक सकते हैं, उसी को रोकने के लिए जो उपाय होते हैं उन्हीं सबको क्या कहा जाता है, कंजर्वेशन ऑफ सॉइल कहा जाता है। ठीक है, तो वही है यहाँ बताया गया है कि soil conservation is done to prevent soil erosion, यानी सॉइल इरोजन को रोकने के लिए soil conservation किया जाता है। Various means and methods are used to prevent the loss of fertility top soil by force of nature, यानी जो नेचर फोर्स डालती है, अलग-अलग नेचर फोर्स डालती है सॉइल इरोजन के लिए, ठीक है, उसको फर्टाइल मिट्टी के लॉस को रोकने के लिए जो भी हम उपाय करते हैं, जो भी साधन अपनाते हैं, वो सभी क्या किसके अंदर आती हैं, वो सभी soil conservation के अंदर आती हैं और इसी को हम soil conservation कहते हैं। ठीक है, अब हम उन सभी मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। Let us learn about some methods, उन सभी तरीकों और मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे जिसको हम वाइडली यूज़ करके क्या कर सकते हैं, soil conservation कर सकते हैं, यानी मिट्टी को प्रिवेंट कर सकते हैं सॉइल इरोजन से। ठीक है, तो let us learn about some method of ways that are widely used for soil conservation. तो पहला मेथड क्या है बच्चों, प्लांटेशन करके soil conservation करने का, यानी मिट्टी को बचाने का, आपके इरोजन से, मिट्टी के उड़ने बहने से बचाने के लिए क्या करते हैं, जो पहला मेथड अपनाते हैं वो होता है प्लांटेशन, यानी पेड़ लगाने का मेथड। ठीक है, अब प्लांटेशन में क्या आता है, जित बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना। ठीक है, अब कहोगे सर जी पेड़ लगाने से मिट्टी कैसे उड़ना और बहना रुक जाती है, मतलब उसका इरोजन होना रुक जाता है। तो प्यारे बच्चों, जो पेड़ होते हैं ना, उनकी जो जड़ें होती हैं वो ज़मीन के नीचे होती हैं और वो क्या करती है, मिट्टी के जो पार्टिकल्स होती हैं उनको बांधे रखती हैं, उनको जोड़ के रखती हैं, ठीक है, जिसके कारण वो उड़ और बह नहीं पाते। अब जैसे मान लीजिए आप ही लोग हो, अगर मैं आपको सबको चारों से आ, आ, मतलब बाँध रखूँगा अपने हाथों से, मतलब घेर रखूँगा सब लोग, तो क्या आप लोगों में कोई उठा पाएगा? नहीं उठा पाएगा, ठीक है। मतलब मैं ऐसे समझाने के लिए बोल रहा हूँ, हंसना नहीं सब लोग, ठीक है, तो नहीं उठा पाएगा, ठीक है। तो उसी तरह से मतलब किसी अपने घर का ही सामान लीजिए, अगर मैंने उसको चारों तरफ से रस्सी से बाँध दिया, मतलब मान लीजिए ट्रक है, ट्रक में सामान ऊपर रखा है और मैंने उसको चारों तरफ रस्सी बाँध दिया, तो क्या वो गिर पाएगा? नहीं गिर पाएगा, ठीक है, तो ऊपर से। तो उसी तरह से जो है जो पेड़ों की जड़ें होती है ना, वो मिट्टी को बांधे रखती है, जिसके कारण वो उड़ या बह नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में किस पेड़ लगाना चाहिए, जिससे हम क्या कर सकते हैं, soil conservation रोक सकते हैं। तो उसी को क्या कहा जाता है, अगर आप किसी भी जगह पर ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटिंग करेंगे, पौधे लगाएँगे, तो इसका जो प्रोसेस होता है ये पौधे लगाने का, इसको हम एफॉरेस्टेशन कहते हैं। और ये जो अफॉरेस्टेशन होता है, ये क्या करता है, मिट्टी को ब्लो करने और ड्रेन करने से, मतलब उड़ने से और बहने से रोकता है, ठीक है। अब जब आप किसी जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाते हैं, उसको हम एफॉरेस्टेशन कहते हैं। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि क्या मैं बताना चाहता हूँ। तो उसी को यहाँ पे इंग्लिश में एक्सप्लेन किया गया है, plantation is planting more and more trees, roots of trees bind the soil particle and prevent it from being drained a और drone blown away. The planting of large number of tree in an area is called afforestation, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। इसके अलावा prevent it from being drained और blown away, the planting of a large number of tree in an area is called afforestation. ये भी बात मैंने आपको समझा दी, ठीक है। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, जो किसान भाई लोग होते हैं अपने, ठीक है, वो पौधों को खेतों के किनारे, भाई खेत में तो लगाएँगे नहीं, ठीक है, खेत में लगाएँगे तो उगाएँगे क्या, तो खेत भाई जंगल में उगा सकते थे हम लोग, पेड़ लगा सकते थे, किसी एरिया में लगा सकते थे बाग वगैरह, लेकिन अगर खेत है तो खेती होती है, तो हम वहाँ पर भी प्लांटिंग कर सकते हैं। जो किसान भाई हैं उस खेतों के किनारे किनारे जो है अनाज के जो मतलब खेत होते हैं, उनमें जो किनारे के होते हैं वहाँ पर पेड़ लगा करके क्या कर सकते हैं, हवा या बरसात के जो जो वे होता है उसको, उससे क्या कर सकते हैं, अपनी फसल को जो है हवा के ब्लो से जो है वो एक बैरियर का काम करवा सकते हैं पौधों से, पेड़ों से, जिससे हमारी फसलों को नुकसान नहीं होता है, ठीक है। तो वो भी एक प्लांटिंग करने का फ़ायदा है। इसके अलावा आइए और जब मेथड जानते हैं जिनसे हम क्या कर सकते हैं, सॉइल इरोजन को रोक सकते हैं और soil conservation कर सकते हैं।
प्यारे बच्चों, soil conservation का हमारा अगला मेथड है ग्रोइंग ग्रास, यानी हम घास को उगा कर भी क्या कर सकते हैं, सॉइल इरोजन को रोक सकते हैं और soil conservation कर सकते हैं। तो ये एक तरह से क्या है, soil conservation करने का एक मेथड होता है। ठीक है, आप देखोगे कि जब हम खेतों का इस्तेमाल नहीं करते for the purpose of farming और प्लांटिंग ट्री, फार्मिंग और प्लांटिंग ट्री, जब हम पेड़ नहीं लगाते या आप देखोगे तो खेती बाड़ी करने के लिए ज़मीन का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो वहाँ पर देखना खाली मैदान में घास उगाती है, उगाती है ना। ठीक है, ये जो घास उगाती है अपने आप, ये क्या करता है, सॉइल इरोजन को रोकने का काम, प्रिवेंट करने का काम करता है। कैसे करता है, क्योंकि जो घास की जड़ें होती हैं वो फैली हुई होती हैं, स्प्रेड आउट होती हैं, जिसके कारण वो मिट्टी को बांधे रहती हैं, जिसके कारण क्या होता है, मिट्टी जो है वो हवा में उड़ नहीं पाती और पानी में बह नहीं पाती और सॉइल इरोजन रुक जाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसके अलावा अगला जो हमारा मेथड है soil conservation का है वो टेरेस फार्मिंग है। और ये जो मेथड होता है ये जनरली पहाड़ियों पे इस्तेमाल होता है। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया था सॉइल इरोजन में कि जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पर मिट्टी बहुत तेज़ी से कट के नीचे आती है, मतलब इरोजन होता है। क्यों? क्योंकि वो एक स्लोपी एरियाज होते हैं। ठीक है, तो ये, ये जो टेरेस फार्मिंग है ये जनरली सॉइल इरोजन को रोकने का, soil conservation का एक मेथड है जो हिली रीजन में, क्षेत्रीय इलाकों में अपनाया जाता है। ठीक है, आपको पता है कि हिली एरियाज जो होते हैं वहाँ पे जो स्लोप्स होते हैं, ढलानें होती हैं, वो वहाँ से पानी का जो फोर्स होता है, वो एयर का फोर्स होता है, बहुत तेज़ होता है। इसलिए हम क्या करते हैं, ये हिली स्लोप पे छोटे-छोटे कट बना देते हैं। ठीक है, या टेरेस बना देते हैं। ठीक है, और ये जो टेरेस होते हैं ना, ये चौड़े और फ्लैट स्टेप्स होते हैं, जैसे सीढ़ी नुमा होते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है, crops are grown on this, और इन्हीं फ्लैट सरफेस में हम खेती करते हैं। ठीक है, it slow down the flow, इससे क्या होता है, जो पानी ऊपर से नीचे की ओर आता है, हवा जो नीचे आती है, उसका फ्लो बहुत धीमा हो जाता है। ठीक है, और जिसके कारण क्या हो सकता है, फ्लो ऑफ रेन वाटर यानी पानी का जो बहाव होता है वो धीमा हो जाता है, and soil is prevented from being washed away, और पानी जो है बहने से या उड़ने से रोक, रुक जाता है या रोका जा सकता है। तो terrace farming is the best farming method of planting tree on hilly areas. Okay, ठीक है, अपना अगला हमारा जो मेथड है सॉइल इरोजन का, को रोकने का, प्रिवेंट करने का या soil conservation का मेथड है, ठीक है, मिट्टी को बचाए रखने का जो मेथड है वो है बिल्डिंग ऑफ एम्बैंकमेंट, यानी तटबंध बना करके हम क्या कर सकते हैं, नदी के किनारे जो है बंध बना करके जो है हम टेरेस वो जो है मिट्टी के इरोजन होने को रोक सकते हैं, या फिर soil conservation कर सकते हैं। ठीक है, कैसे कर सकते हैं देखते हैं। At the bank of some rivers, आप देखोगे कुछ नदियों के जो किनारे होते हैं, ठीक है, हम लोग नदियों के किनारे आप देखोगे मिट्टी जो होती है वो जो पानी होता है वो बार बार टकरा टकरा के मिट्टी को काटता है और जिससे क्या होता है नदी फैलती जाती है और जो किनारा जो है वो कट कट के मिट्टी जो है ज़मीन में मिलती जाती, नदी मिलती जाती है। तो हम क्या कर सकते हैं कि उन किनारों पर, नदी के किनारों पर जो है एक चट्टानों या स्टोन की एक, एक बाँध बंद बना सकते हैं। ठीक है, this prevent the river from bloating area, जिससे वो जो पानी होता है वो रहने वाले इलाकों में नहीं आ पाता है। ठीक है, बाढ़ बाढ़ नहीं आ पाती है। ठीक है, it prevent the river from changing its course and washing away the top soil. इससे क्या होता है, जो मिट्टी का किनारा होता है वो बदलने से रुक जाता है। दूसरा, जो टॉप सॉइल की जो ऊपर की परत होती है वो जो गायब हो रही होती है वो भी नहीं हो पाती। ठीक है, तो इस तरह से एम्बैंकमेंट बनाने से ये फ़ायदे होते हैं। इसके बाद आखिरी हमारा जो टॉपिक है इस टॉपिक में वो है, मतलब वे है इस टॉपिक में, वो है एम्बैंकिंग ऑफ डैम्स, यानी बाँध बना करके भी हम क्या कर सकते हैं, सॉइल इरोजन को रोक सकते हैं या soil conservation कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? Dams are also built against the flowing rivers to slow. जो डैम्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो इस बात के विरुद्ध विरुद्ध में होते हैं कि the flowing river यानी जो बहने वाली नदी है to slow down it flow, ठीक है, ताकि उसका बहना रुक जाए और वो स्लो हो जाए। ठीक है, अगर आप नदी में क्या करोगे, पानी के बहने की डायरेक्शन में एक बना क्या बना दोगे, उसके सामने अपोजिट डायरेक्शन में एक बाँध बना दोगे, तो इससे क्या होगा, मिट्टी जो पानी की रफ्तार होगी वो कम हो जाएगी, उसका फ्लो कम हो जाएगा। ठीक है, इससे क्या होगा, ब्लड फ्लड आने, बाढ़ आने या फिर मिट्टी के कटाव को रोका जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा <clears throat> dam जो होता है वो पानी को होल्ड करने या रिसीवर बनाने, क्रिएट करने के लिए जो होता है वो उपयोगी होता है। ठीक है, रोकने के लिए उपयोग उपयोगी होता है। That can be use to supply water. अब ये जब जो पानी होते हैं डैम में, इनको क्या किया जाता है, एक बड़े बर्तन में, यानी क्या बोलते हैं उसे, स्लो डाउन करते हैं। ठीक है, या फिर रोल, ठीक है, अच्छे से डैम को बना करके हम क्या कर, कर सकते हैं, सॉइल इरोजन को रोक सकते हैं। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो डैम होता है वो water and creators as a receiver, ये वाटर के लिए, पानी के लिए रिसीवर की तरह काम करता है और मिट्टी पानी को इकट्ठा करने का काम करता है। That can be use to supply water as well as generate electricity. अब जब पानी को वाटर को रिसीवर के द्वारा सेलेक्ट किया जाएगा, मतलब चुना जाएगा, बनाया जाएगा, ठीक है, तो can be use to simply way water water as well as affected water city, ठीक है। तो जो वाटर रिसीवर्स होते हैं वो टेन परसेंट का इंटरेस्ट टेन परसेंट लगाते हैं, sorry, a dam hold water and creates receiver. जो डैम होते हैं वो पानी को जमा करते हैं और एक रिसीवर का काम करते हैं। बाद में इसी पानी को जो है हम वाटर सप्लाई कर देते हैं और साथ में बिजली का इस्तेमाल बनाने के काम में लाते हैं। प्यारे बच्चों, I hope आपको ये टॉयल soil conservation, मिट्टी के क्षरण को रोकने के उपाय समझ में आए होंगे। इसमें आपको मैंने plantation, growing crops, terrace farming और बिल्डिंग और डैम के बारे में बताया था, जिससे सॉइल इरोजन रुकता है या soil conservation होता है। ठीक, I hope अच्छे से आप समझ गए होंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करेंगे, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है एनिमल्स इन सॉइल, मिट्टी में जीव। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।